पती था नसेडी, पती नशे में रात के 11-11 बजे घर से बाहर जाता था और दिन में करीबन आठ बजे तक उसका नसा उतरता था और उसके बाद फिर से वही प्रोसेस चलता था जो उसकी पतनी थी, जो की एक नई नवेली दुलहन थी, जब वो अपने पती को इस हालत में देखती है तो बहुत ही परेशान होती है एक सेट जो की दिल्ली का रहने वाला था, वो एक लड़की को चुनता है जो बेहद ही गरीब परिवार से होती है लेकिन पढ़ीली की होती है एक ऐसी दर्दभरी कहानी है अगर आप सुनोगे तो आप हैरान हो जाओगे तो शुरू करते हैं आज की कहानी नमश्कार में महख चौदरी लेकर आई हूँ हो आपके सामने दिल्ली के एक इक आलाखे की सत्रीट यहाँ पर एक परिवार होता है जिस परिवार में सेट, सेटानी होते है और उनका एक लोटा बेटा होता है एकलौता बेटा जो है हम है बॉबी जो की बेहद ही नशा करता है अब परिवार को लगता है कि हमारे बेटे को जो जीवन दान दे रखा है वो उसके ड्राइवर ने दे रखा है ड्राइवर जो की राजिस्थान का रहने वाला था जिसका नाम था गौतम ये कहानी इस कदर त क्या सही रहा गलत रहा वो ज़रूर बताएगा तो जब परिवार क्योंकि जो सेट जी थे वो बहुत ही अमीर आदमी थे करोडों की उनकी प्रोपर्टी थी और करोडों की प्रोपर्टी के साथ उनका एक ही बेटा था अब उन्हें ऐसा लगने लगा था कि उनका बेटा मुश्किल से साल छे महीने का है नजाने वो अपनी जिन्दगी कैसे काटेंगे उस बेटे को क्योंकि वो नसा मुक्ती केंदर में छे महीने तक रहता था और उसके बाद मुश्किल से 10 से 15 दिन ठीक रहता था उसके बाद फिर से नसा मुक्ती के इंदर में उसको डाल दिया जाता था और जब वो वहाँ पर रहता तो उस समय जो गौतम था वो उसकी निगरानी किया करता था वही उसको गाड़ी से जहां वो जाता वहाँ पर ले कर जाता था और फिर वापस लाया करता था अब इस बेटे के लिए ऐसी लड़की तलास रहे थे जो उनके घर की जिम्यदारी भी समझे उनके बेटे को भी समझे और उनके business को आगे चला सके तो यही बात जो सेड़ जी हैं वो अपने मुनीम से कहते हैं उसी मुनीम का एक दोस्त था जैपुर में जैपुर में वो अपने दोस्त से बात चलाता है कि तुम्हारी बेटी के लिए बहुत ही अच्छा लड़का है उसकी बेटी जिसका नाम होता है निहा जो कि अपनी सारी पढ़ाई करने के पाद जैपुर में ही जॉब करती है बेटी जॉब करती है पिता भी मुनीम रहा है जब एक मुनीम से दूसरा मुनीम बात कर दा है तो वो समझ जाता है कि मेरी बेटी बहुत ही आराम से जिंदगी बसर करेगी कि यह और देंसे लग रहा था कि कोई नहीं क्योंक्य बात सेट के मुनीम ने लड़की के पिता को बता देती उसने बताय था और कोई प्रहेसानी नहीं सिर्फ लड़का थोड़ा बहुत नकार नसा करता है और आगे बेटी को किसके पल्ले भांद रहा हूं लेकि वो फिर मजबूर हो जाता है वो सोच जाता है कि मैंने कितनी बड़ी तकलीफ है जेली है मेरी बेटी राज करेगी तो वो इस रिस्ते के लिए राजी हो जाता है अब ये रिस्ता कर दिया जाता है और रिस्ते के बाद वो जो ल से मिलाया गया वह भी देखने मैं काफी स्मार्ट था क्योंकि जो उसकी स्कूलिंग हुई वह दिली पब्लिक स्कूल से हुई और जो उसने ग्रैजवीशन की वह दिली यूनिवेस्टी से की पढ़ने मैं भी बहुत उश्यार था लेकिन घर का एकलौता बेटा था पिता का ब अलत गलत आधतों में उसको खिछते ले गए यही सब का नतीज़ा था कि आज बौबी बहुत बड़ा नसेड़ी बन चुका था अब जैपूर में उन दोनों की मुलाकात होती है दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं नेहा भी गरीब परिवार से भले ही थी लेकिन काफी स बौबी अपने घर से चला जाता है जो बौबी कमरे में नहीं दिखता है तो उसकी पतनी सबी जगे नेहा भी को ढूंटी है और तब यह अपने साससुर के कमरे का दरवाजा खटखटाती है कि पापा बौबी नहीं मिल रहे हैं कहां गए आपके बेटा कहां गए वो जो ब प्राइवर था गौतम उसको फोन किया जाता है और पूछा जाता है कि तुम कहां हो तब ही वो कहता है और कहां जहां पर हमेशा होते हैं जब तक मालिक का मन नहीं भरेगा तब तक मैंने कैसे ला सकता हूं और वो कहते हैं नहा से कि बेटा वो आ रहे हैं अभी किसी काम से बहर गए हैं तुम आराम करो तब ही वो लड़की अपने रूम में चली जाती है लेकिन उसको नीद नहीं आती है करीबन रात के तीन बजे गौतम बॉबी को ले कर आता है नसी की हालत में था चलने की भी हालत में नहीं था वो उसको पकड़ कर लेकर आता है और सोफे पर ही इसके आसु टपकने लगते हैं और फिर वो अपने पती को अंदर ले जाने के लिए अपने ससुर से बोलती है कि पापा इनको यहां मच्छर कर जाएंगे आप इनको मेरे रूम में लिटवा दीजिए तभी नेहा और जो गौतम है वो दोनों उसको अंदर लेकर जाते हैं वो और जो सेड़ जी हैं वो दोनों बैटकर नेहा को सारी बाते बताते हैं वो कहते हैं कि बेटा हमारा बेटा साल शे महिने का ही है और हमें अपने परिवार के लिए एक ऐसी बहु चाहिए थी जो हमारे परिवार को चला सके हमारे बिजनिस को चला सके और हो सकता है हमारे बे थी कि ये भी हालात के मारे हैं हालात से मजबूर हैं तब इस सुबह होती है और नेहा अपनी मम्मी को फॉन लगाती है नेहा जब अपनी मम्मी को फॉन लगाती है तो उसकी सास बहुत दर रही थी नजाने क्या कहेगी क्या होगा लेकिन नेहा ये सोचकर अपनी मा को कुछ भ बंद कर देती है और फिर अपने सासर से बात करती है कि मा जी पिता जी यूएसे में बहुत अच्छे अच्छे यह नसा छुडाने वाले केंद्र है जहां पर बहुत अच्छे से इलाज किया जाता है और क्यों कि मा ता पिता चाही रहे थे कि उनके बेटे को कोई ऐसी जगे ले जाए उसको ठीक करवा दे तो इस बात को सुनकर सासर सुर बहुत राजी हो जाते हैं अब उसको नसा मुक्ती केंद्र में इंडिया के ही डाला गया जिस पर जिसमें वहर बार जाता था लेकिन यहां पर करीबन 6 महीने लग जाते हैं नेहा को अपना पासपोर्ट बनव से उसमें उसको एड्मिशन मतलब उसमें एड्मिट करा देते हैं और वहीं पर एक फिलेट लेकर रहने लगते हैं और क्योंकि उसके ससुर को वहां पर काम करना था अपने अंडिया में बिजनिस समालना था तो थोड़ी जल्दी आ जाता है उसके एक महीने बाद सास भी व अब इसे ये हैबिट दुबारा नहीं होगी लेकिन नेहाब फिर भी लगवग एक महीने के लिए उसी के साथ उसी फ्लेट में वही रहती है उसके अलग अलग हिस्सों में घूमती है और तब भी जो बॉबी है उसे कोई भी तलब नहीं लगती है और अब उसको लेकर जहां वो उसे लेकर जाती है लेकिन लगवग छे महीने निकल जाते हैं और अब उनके दो बच्चे हो चुके थे समय ऐसे निकला और वो जो नसा था वो बिल्कुल छोड़ चुका था और बार बार वो निहा का अपनी लाइफ में आने के लिए धन्यवाद बोलता है उसके इसकी वज़े से हमारा बेटा आश्रक्षित है सेफ है इतनी बुरी जो नसे की आदती उसे छोड़ चुका है इन सब चीज को देखकर जो गौतम था वो भी राजस्तान का था वो अपने घर लोट जाता है लेकिन वो जो सेट जी है और सेटानी जी उसका खर्चा आज भी बहुत अच्छे से उसके परिवार का खयाल रखा जाता है क्योंकि काफी समय पुरानी है वो लड़का जो बोबी है वो भी काफी एज हो चुकी है और जो उसका ड्राइवर था उसकी भी काफी एज हो चुकी है यह कैसी कहानी हमारे साम्याई जिसने साबित कर दिया घर की वहुचाहे तो क्या नहीं हो सकता इतनी बुरी हैविटी जिसे वो छुड़ा देती है अपने पती की और अगर सोच जाए तो यहां पर ऐसा भी हो सकता था जो आज मौडरन यूग जो चल रहा इसमें जो लड़कियों की सोच होती है वो क्या करती है कि बस देखा सास से सिकायत की ससुर से सिकायत की अपने मावाप से सिकायत की तड़ाक देने के लिए फट से तयार हो जाती है लेकिन यहां पर यह जैसे सत्यवान के जीवन को बचाने के काफी प्रयास किये इंतिजार किया हर चीज को सहन किया तो आज वो अपने परिवार में खुश है ऐसी पत्नी सब को मिले हम यही काम ना करेंगे आपको कैसा लगा कहानी सुनकर कमेंट सेक्सर में जरूर बताना बहुत जल्ब फिरातियों ऐसी सची घटना के लिए तब तक के जय हैं